दोस्तों, आरएसएस के प्रमुख Mohan Bhagwat का एक बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट सामने आया है। लिंचिंग करने वालों का उन्होंने जमकर विरोध किया, यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कह दिया कि हिंदुत्व से इन लिंचिंग करने वालों का दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, यानी हिंदुत्व भी लिंचिंग के ख़िलाफ़ है। और ये भी अपील उन्होंने कर दी कि इन लिंचिंग करने वालों पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और उन्हें सख्त सज़ा भी मिलनी चाहिए। ये Mohan Bhagwat का स्टेटमेंट था। काफ़ी अच्छी पहल की गई है उनके द्वारा। दोस्तों, भारत में जब भी कोई लिंचिंग्स होती हैं तो उन लिंचिंग करने वालों पर सीधा ये आरोप लगता है कि उसकी विचारधारा आरएसएस से जुड़ी हुई है, इसीलिए लिंचिंग पर Mohan Bhagwat को आज बोलना ही पड़ा। ओवरऑल पर एक अच्छा स्टेटमेंट दिया गया उनके द्वारा, लेकिन आरएसएस पर लगे लिंचिंग के दाग को वो आगे चलकर कैसे मिटाएंगे, क्या कदम उठाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। दोस्तों, अगर पॉलिटिकल वे में इस स्टेटमेंट को देखा जाए तो बहुत सारे पॉलिटिशियंस का इसमें नुकसान है, क्योंकि कई सारे पॉलिटिशियंस सिर्फ लिंचिंग पर ही डिपेंड है। यानी मान लीजिए अगर कोई तबरेज़ अंसारी को मार दे, उसकी लिंचिंग हो जाए, तब जाकर ही मुस्लिम पॉलिटिशियंस मुस्लिम ख़तरे में है बोलकर वोट मांग सकते हैं। जब कभी कोई हिंदू मर जाए या कोई पंडित मर जाए, तब जाकर ही पॉलिटिशियंस हिंदू ख़तरे में है या पंडित ख़तरे में है बोलकर हिंदू भाइयों से वोट मांग सकते हैं। तो कई सारे पॉलिटिशियंस, चाहे वो किसी भी पार्टी से रिलेटेड हो या किसी भी रिलीजन से हो, धर्म के नाम पे राजनीति करने वाले पॉलिटिशियंस का इसमें बहुत बड़ा नुकसान है। Mohan Bhagwat का लिंचिंग्स का डायरेक्टली विरोध कर देना ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है कम्युनल पॉलिटिशियंस का। यानी ख़तरे में है कि राजनीति खुद ही ख़तरे में पड़ जाएगी। Thank you so much guys.